हाई गाईज वेल्कॉम बैक टू माई चानल तो आज हम सिखेंगे मेक आफ और ओनलाइन डान्स कॉंपिटेशन तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं यहांन पर आप्लाई कर रहे हूं और आप यहां में देख रहे हो आपको हमेशा इन जाहन पर अचे घर और को जब जब जिससे जगाते में अपरकल में करते हैं तो अगर आपकों अच्छ तरीक से में 착m कर रहे हूं आपको बहुती सब्ठ हातों से उसको करना है ज्यादा आप उसको अच्छी तरीके से रगड़ रगड़ के करोगे तो वो बिल्कुल भी blend नहीं हो पाएगा इसके बाद हम यहाँ पे प्यान केक लगाएंगे अच्छी तरीके से मेल्ड कर दूँगी आपको बिल्कुल सेम इसी तरीके से भी फॉल अ करना है जिस तरीके से मैं यहाँ पे कर रहे हूं तो देख सकते हो मैं अच्छी तरीके से ब्लेंड कर रहे हूं इसके बाद हम अपनी चिक्स एरिया पे रोज अपलाई करेंगे आप यहाँ देख सकते हो जैसे कि बॉइस के लिए मेकप है तो आपको थोड़ा सा कम ही लगाना है ज्यादा मतलब इसे एक एरिया पे ज्यादा आप लगा दोगे तो बो बिल्कुल भी प्रफेशनल तरीके से मेकप नहीं लगेगा तो आपको धिरे-धिरे करके और हलकेल के हातों से ब्लस को नीचे से लेके उपर की तर आपको लगादाना है जिस तरीके से मैं यहाँ पे करें चरीके मतलब ऑडीशी डांस है पर इसमें हम खृष्ट ची को थोड़ा सब यहाँ पर दिखा रहे हैं इसलिए आपको बिल्कुल भी जो ब्लू मेक अप आता है और शीडांस पर ब्लू मेकप कोई भी नहीं करता है तो अगया थोड़ीशी डांस के लिए हमें बस उसक कि आप देख सकते हो इसके बद हमें आइब्रोज मेकप कर रहे हूं और आइब्रोज की आपको बहुत ही थीन रखना है फेस के अकॉर्डिंग जिस टाइब का इब्रोज शूट करता आपको उसी टाइब का इब्रोज ड्रॉज करना है और इसका जो एंट पॉइंट से 20 वाल की लेक्त pierws लेक्का इस चीजा लिए के और ज्याँको में शरूंड़ की तरgos कृण 다양한 ब्रोजज के हमीस छोड़ा Great लेन ब्रेस एयरिया में अगर ज्यादा प्रोज़ब्त लेकिए अपलाई करोगे तो बिल्कुल भी वह उपर की तरफ लग जाएगा और वो बहुती गंदा दिखेगा तो यह चीज जो बिगनर से भूल जाते हैं तो आपको थोड़ा थोड़ा प्रोड़क्त ही लेके यहां पर अप्लाई करना है तो आई ब्रोज और आई लूक बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है उपर भी और नीचे भी इसके बाद हम नोज स्याड़ो लेंगे और जैसे कि आप देख सकते हो फिंगर की टिप के मदल से मैं उसको अच्छी तरिके से पहले तो अपने हाथों से ब्लेंड कर रहे हूं उसके बाद ही नोज इरिया पे अप्लाई करूंगी और आपको ज्यादा प्रोड़क्ट नहीं लेना है थोड़ा सही लेना है और दोनों उंगली पे उसको अच्छी तरिके से टिप करना है उसके बाद ही नोज इरिया पे अप्लाई करना है यहां पे हमारा जो बिंदी एरिया है और Beach वाला आपको बिल्कुल ODC में जो किया जाता है उसी टाइप का ही करना है पर थोड़ा सा उससे अलग करना है मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगी आपको बिल्कुल इसी तरीके से करना है इसके बाद Side पे जो बिंदी में लगाऊंगी वो Krishna जी के लिए मैंने Create किया है करेंगे आप वह कर सकते हो आपनी साब से देखे लैंना आप इस के लिए डांस के लिए है रहे हो हुसरो झाल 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 देख सकते हो वान साइड हमारा कम्पलीट हो चुका है आपको बिल्कुल सेम टू सेम ऑपोजिट साइड को भी कर दना है और नीचे भी आपको बिल्कुल इसी तरीके से करना है इसके बाद हम यहां पर सिमर अपलाई करेंगे और जहां पर हम हाइलाइट करते हैं उसी एडिय के नोस के उपर कर रहे हूं आपको बिल्कुल इसी तरीके से करना है और हां मेंने तो थोड़ा light lipstick भी ले सकते हो या फिर थोड़ा dark भी ले सकते हो जैसे कि मैंने आपको पहले से बताया है कि odc dance के लिए कृष्णा जी का make-up है तो मैं यहाँ पर जो dark pink है उसी type का color ले रही हूं तो ये है इसका फाइनल लूक तो मैं डूर डैंस के लिए बच्चों को रेडी कर रही थी ये कुछ सांपल पिक्स आप देख सकते हो तो मैं मिलूगी आप सबसे नई वीडियो के साथ तब तके लिए रहती हूँ बाबाई